कैसे हैं दोस्तों, नमस्कार। मैं आरके मिश्रा Engineers Adda पे स्वागत करता हूं। एक यूपीपीसीएल की तरफ से AE और JE दोनों के लिए जबरदस्त अपडेट आया है ऑफिशियल वेबसाइट पे। AE और JE दोनों का फाइनली रिजल्ट आउट हो चुका है, जो आपका नोटिफिकेशंस कहीं ना कहीं 2022 को था, 2022 वाला था। तो AE के लिए तो इंटरव्यू वगैरह के लिए जो भी बच्चे शॉर्टलिस्टेड किए गए हैं, ये सारे आपको अपडेट्स यहाँ पे दे दिया गया है। और सबसे बड़ी बात कि इसमें कितने नंबर पे शॉर्टलिस्टिंग की गई है अभी आपको नहीं पता चलेगा। थोड़ी देर बाद मतलब कि जब आपका इंटरव्यू हो जाएगा तो फिर वो कन्वे करेंगे प्री और मतलब रिटर्न और इंटरव्यू के मार्क्स कितने कितने रहे। फिर उसके बाद ध्यान देना कि UPPCL JE का भी रिजल्ट आपका आउट हो चुका है। इसमें अटेंशन की बात यह है कि एक बार आप डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में जाएं तो ये सबसे बड़ी बात कि ओबीसी एनसीएल सर्टिफिकेट दो इकतीस तीन दो हजार इक्कीस के बाद का होना चाहिए और ईडब्ल्यूएस इकतीस तीन दो हजार इक्कीस के बाद का होना चाहिए और निवास प्रमाण पत्र आरक्षित वर्ग हेतु इकतीस तीन दो हजार अठारह के बाद का होना चाहिए। इसके पहले का अगर होगा तो अमान्य कर दिया जाएगा और यूपीपीसीएल को मौका मिल जाएगा कहीं ना कहीं मतलब कि आपको रिजेक्ट करने का। तो ये एक अपडेट था। बाकी ये सारे डॉक्यूमेंट्स एज यूजुअल जो होते हैं वो तो है ही है। तो जो भी अपडेट रियल टाइम मिलता है मैं आप लोगों को देता रहता हूं। तो गाइज मेरे साथ बने रहिए। हाँ, जिसका सिलेक्शन हुआ उन सभी लोगों को congratulations for your next step, and जिसका नहीं भी हुआ कोई बात नहीं, ये अंतिम एग्जाम नहीं है, आगे बहुत सारे एग्जामिनेशंस हैं, आप लोगों को आगे बढ़ना है। UPPCL UPRVUNL AE में वैकेंसी जबरदस्त आई हुई है आप लोगों के लिए, उस पर प्रिपरेशंस करिए। और बीएसएफ JE में आई हुई है वैकेंसी, इनफैक्ट बीआईएस में वैकेंसी आई है और ONGC में वैकेंसी आई है। तमाम तरह की वैकेंसीज हैं यार, जिसमें आप सभी लोगों का फोकस होना चाहिए, राइट। अब इन सब के लिए अगर आप वीडियो को लाइक करके स्किप कर सकते हैं माइट भी, लेकिन अगर मैं आपको बोलूं कि अगर आप इन सब के लिए प्रिपरेशंस करना चाहते हैं, आपको बेस्ट बुक की तलाश अगर आप सर्च कर रहे हैं कि एक मतलब इन सारे एग्जामिनेशंस के लिए बेस्ट बुक क्या हो सकती है, तो मैं आपको बता देता हूं, मतलब बुक आपको बेस्ट क्या हो सकती है ये देख सकते हैं बेटा। बेस्ट बुक आप यहां पे जैसे कि सर्च कर सकते हैं ELECTRICAL ENGINEERING के लिए, MECHANICAL ENGINEERING के लिए, आ, civil professional knowledge book, electrical professional knowledge book, mechanical professional knowledge book, one stop solution होगा आप सभी लोगों की प्रिपरेशंस के लिए। और इनफैक्ट मेरे को लगता है कि आप लोग सभी लोग कर सकते हैं। तो thank you. बाकी मैं आपको बता दूं कि एक चीज ठीक है, और भी कोई सहायता की जरूरत होगी आप मुझे वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में बताना। Thank you.